अच्छा।
आरबीआई कहता है।
सही माली बर्ताव करे आपका बचाव।
वो मोहब्बत की चाशनी, वो चाहत का पैमाना, सिर्फ तेरी आरज़ू हो और उल्फत का अफसाना। वो बातों में जादू, वो मन का जीत जाना, कभी आपको हंसाए कभी खुद का गुदगुदाना। दोस्तों आदाब, मैं हूं आपका मेज़बान सलमान सईद और आप देख रहे हैं कवि हाज़िर है। दूरदर्शन उर्दू लेकर आया है आपके लिए एक ऐसा प्रोग्राम जो आपको हंसाएगा, गुदगुदाएगा और कभी-कभी संजीदा कर जाएगा। एक ऐसा प्रोग्राम जो हिंदुस्तान की मुश्तरका तहज़ीब और अदबी शऊर का गहवारा है। तो किस बात की ताख़ीर है, कवि हाज़िर है। दोस्तों, शायरी में वो ताकत और क़ुव्वत है कि वो आपको माजी और मुस्तकबिल का सफ़र करा सकती है। यही वजह है कि अगर हम शायरी को टाइम मशीन कहें तो गलत ना होगा। शायरी के ज़रिए आप उन तमाम एहसासात को ताज़ा कर सकते हैं जो कहीं वक्त के साथ पीछे रह गए हैं। इसीलिए किसी शायर ने कहा कि एक साल गया एक साल नया है आने को, एक साल गया एक साल नया है आने को, पर वक्त का अब भी होश नहीं दीवाने को। तो आइए नाज़रीन, आपको एक ऐसे शायर से मिलाता हूँ जो आपके उन तमाम एहसासात को ताज़ा कर देगा जो वक्त के साथ कहीं पीछे छूट गए हैं। मेरी मुराद है डॉक्टर मंसूर फरीदी से। ज़ोरदार तालियों में इस्तकबाल कीजिए डॉक्टर मंसूर फरीदी। तशरीफ़।
मोहतरम नाज़रीन, आदाब अर्ज़ है। चार मिसरे से मैं अपनी शायरी का आगाज़ करता हूँ कि तू जिसे अपनी दुआओं में लिए फिरता है, तू जिसे अपनी दुआओं में लिए फिरता है, वो तो कितनों को हवाओं में लिए फिरता है। तू जिसे अपनी दुआओं में लिए फिरता है, वो तो कितनों को हवाओं में लिए फिरता है। नूर वाले की अजब फितरत नूरानी है, चांद को काली घटाओं में लिए फिरता है। नूर वाले की अजब फितरत नूरानी है, चांद को काली घटाओं में लिए फिरता है। चार मिसरे और समाअत फरमाए कि किसी के फैज़ व तसर्रुफ़ का सिलसिला हूँ मैं, किसी के फैज़ो तसर्रुफ़ का सिलसिला हूँ मैं, उठाओ हाथ मुझे मांग लो दुआ हूँ मैं, उठाओ हाथ मुझे मांग लो दुआ हूँ मैं। और हवा के दोष पे जलता हुआ दिया हूँ मैं, हवा के दोष पे जलता हुआ दिया हूँ मैं, ये और बात निगाहों में खल रहा हूँ मैं, ये और बात निगाहों में खल रहा हूँ मैं। यहीं से गज़ल का मतला समाअत फरमाएँ कि लहू लुहान परिंदे भी जान रखते हैं, लहू लुहान परिंदे भी जान रखते हैं, ये बोलते नहीं लेकिन ज़बान रखते हैं। लहू लुहान परिंदे भी जान रखते हैं, ये बोलते नहीं लेकिन ज़बान रखते हैं। समेट लेते हैं सागर को अपने गागर में, समेट लेते हैं सागर को अपने गागर में, हम अहले दिल यूँ करामत की शान रखते हैं, हम अहले दिल यूँ करामत की शान रखते हैं। और खुलूस, प्यार, वफा, गम, खुशी, दुआ, आंसू, खुलूस, प्यार, वफा, गम, खुशी, दुआ, आंसू, हम अपने साथ यही तर्जमान रखते हैं, हम अपने साथ यही तर्जमान रखते हैं। और हमारे पुरखों की तहज़ीब भी है, ज़ीनत भी, हमारे पुरखों की तहज़ीब भी है, ज़ीनत भी, हम अपने साथ जो पानदान रखते हैं, हम अपने साथ जो पानदान रखते हैं। और हम ही को देखो, अजायब घरों को मत देखो, हम ही को देखो, अजायब घरों को मत देखो, वही मिजाज वही ख़ानदान रखते हैं, वही मिजाज वही ख़ानदान रखते हैं। और फरीदी उनको ही मिलती है मंजिल मकसूद, फरीदी उनको ही मिलती है मंजिल मकसूद, जो हौसले को हमेशा जवान रखते हैं, जो हौसले को हमेशा जवान रखते हैं। एक गज़ल और उसका मतला समाअत फरमाए, वहीं से शुरू होता हूँ कि ख़यालो ख्वाब का मंज़र अभी नहीं आया, ख़यालो ख्वाब का मंज़र अभी नहीं आया, कि मेरे घर मेरा दिलबर अभी नहीं आया। ख़यालो ख्वाब का मंज़र अभी नहीं आया, कि मेरे घर मेरा दिलबर अभी नहीं आया, मैं उसकी सारी हकीकत बयान कर देता, मैं उसकी सारी हकीकत बयान कर देता, मगर वो खोल से बाहर अभी नहीं आया, मैं उसकी सारी हकीकत बयान कर देता, मगर वो खोल से बाहर अभी नहीं आया। मैं उससे मिलने का मुश्ताक आज भी हूँ मगर, मैं उससे मिलने का मुश्ताक आज भी हूँ मगर वह आसमां से उतर कर अभी नहीं आया, वह आसमां से उतर कर अभी नहीं आया। अभी तो उसकी ख़ता का कोई शुमार नहीं। शेर देखें कि अभी तो उसकी ख़ता का कोई शुमार नहीं, वो मेरे कद के बराबर अभी नहीं आया, वो मेरे कद के बराबर अभी नहीं आया। अभी तो उसकी ख़ता का कोई शुमार नहीं, वो मेरे कद के बराबर अभी नहीं आया। मैं शाह राह पे कब से बुला रहा हूँ उसे, मैं शाह राह पे कब से बुला रहा हूँ उसे, मगर वो छोड़ के बिस्तर अभी नहीं आया, मगर वो छोड़ के बिस्तर अभी नहीं आया। गुज़र रहा हूँ पहाड़ों से जंगलों से अभी, गुज़र रहा हूँ पहाड़ों से जंगलों से अभी, नज़र की ज़द में कलंदर अभी नहीं आया, नज़र की ज़द में कलंदर अभी नहीं आया। फरीदी घर को चलो और सो जाओ, फरीदी घर को चलो और सो जाओ, तुम्हारा चांद तो छत पर अभी नहीं आया, तुम्हारा चांद तो छत पर अभी नहीं आया। एक गज़ल और, और उसका मतलब समाप्त फरमाए कि आ मुझ में उतर, दिल का चमनजार भी ले ले, आ मुझ में उतर, दिल का चमनजार भी ले ले, दामन से लिपट जाए अगर खार भी ले ले, दामन से लिपट जाए अगर खार भी ले ले। हूँ बुत कोई पत्थर का मगर बोल रहा हूँ, हूँ बुत कोई पत्थर का मगर बोल रहा हूँ, हो तुझसे अगर कुव्वत गुफ्तार भी ले ले, हो तुझसे अगर कुव्वत गुफ्तार भी ले ले। और ऐ सर चढ़ी आंधी तेरे आगे न झुकूंगा, ऐ सर चढ़ी आंधी तेरे आगे न झुकूंगा, तू चाहे तो सर से मेरी दस्तार भी ले ले, तू चाहे तो सर से मेरी दस्तार भी ले ले। और ऐ शख्स मेरी नकल तू करता है बहुत कुछ, ऐ शख्स मेरी नकल तू करता है बहुत कुछ, लाजिम है ये तुझ पर मेरे अतवार भी ले ले, लाजिम है ये तुझ पर मेरे अतवार भी ले ले। और लूटा है ज़माने ने मुझे चारों तरफ से, लूटा है ज़माने ने मुझे चारों तरफ से, जुर्रत नहीं उसकी मेरा किरदार भी ले ले, जुर्रत नहीं उसकी मेरा किरदार भी ले ले। और तूफ़ान बलाकश मेरी छत ले गया सर से, तूफ़ान बला कश मेरी छत ले गया सर से, उससे कोई कह दे दरो दीवार भी ले ले, उससे कोई कह दे दरो दीवार भी ले ले। और गुलशन में ज़रा देर ठहर जा तू फरीदी, गुलशन में ज़रा देर ठहर जा तू फरीदी, फूलों की महक चिड़ियों की चहकार भी ले ले, फूलों की महक चिड़ियों की चहकार भी ले ले। और एक और मतला समाअत फरमाए कि ना जाने क्यों मेरे अपनों पे बार गुजरा है, ना जाने क्यों मेरे अपनों पे बार गुजरा है, कभी जो लम्हा कोई खुशगवार गुजरा है। ना जाने क्यों मेरे अपनों पे बार गुजरा है, कभी जो लम्हा कोई खुशगवार गुजरा है। और झुके हुए हैं सभी पेड़ पौधे ताज़ीमन, झुके हुए हैं सभी पेड़ पौधे ताज़ीमन, ज़रूर कोई नकीब बहार गुजरा है, ज़रूर कोई नकीब बहार गुजरा है। तू मुझसे तोड़ दे रिश्ते की एक एक बंदिश, तू मुझसे तोड़ दे रिश्ते की एक एक बंदिश, मेरा वजूद अगर तुझ पे बार गुजरा है, मेरा वजूद अगर तुझ पे बार गुजरा है। चला रहे हो जो तीरे नज़र शरारत से, चला रहे हो जो तीरे नज़र शरारत से, तुम्हें खबर है मेरे दिल के पार गुजरा है, तुम्हें खबर है मेरे दिल के पार गुजरा है, तुम्हें खबर है मेरे दिल के पार गुजरा है। एक मतलब और है कि गमों रंजो अलम से हम कलामी अच्छी लगती है, गमो रंजो अलम से हम कलामी अच्छी लगती है, जुनू को बेज़बां की बेज़बानी अच्छी लगती है। गमो रंजो अलम से हम कलामी अच्छी लगती है, जुनू को बेज़बां की बेज़बानी अच्छी लगती है। ये दुनिया चार पल का आशियाना है मगर देखो, ये दुनिया चार पल का आशियाना है मगर देखो, सभी को चार पल की जिंदगानी अच्छी लगती है, सभी को चार पल की जिंदगानी अच्छी लगती है। अगरचे कौल से अफ़आल का यारा नहीं लेकिन, अगरचे कौल से अफ़आल का यारा नहीं लेकिन, ज़बान शायरी में गुलफशानी अच्छी लगती है, ज़बान शायरी में गुलफशानी अच्छी लगती है। निगाहें भी फसाना दिल का कहती हैं मगर अक्सर, निगाहें भी फसाना दिल का कहती हैं मगर अक्सर, समाअत में ज़बानी लनतरानी अच्छी लगती है, समाअत में ज़बानी लनतरानी अच्छी लगती है। एक गज़ल का एक मतला, दो तीन शेर। तवील था मेरा किस्सा तमाम किसने किया, तवील था मेरा किस्सा तमाम किसने किया, मैं ढूंढता हूँ उसे ऐसा काम किसने किया। तवील था मेरा किस्सा तमाम किसने किया, मैं ढूंढता हूँ उसे ऐसा काम किसने किया। सुनी सदा तो ताज्जुब सा हो गया मुझको, सुनी सदा तो ताज्जुब सा हो गया मुझको, बुतों के शहर में मुझसे कलाम किसने किया, बुतों के शहर में मुझसे कलाम किसने किया। और दिया था मैंने हर एक हाथ में वफा का गुलाब, दिया था मैंने हर एक हाथ में वफा का गुलाब, मेरा सलीक़े से जीना हराम किसने किया, मेरा सलीक़े से जीना हराम किसने किया। मैं उड़ रहा था हवाओं के दोष पर तन्हा, रहा था हवाओं के दोष पर तन्हा, मेरे ख्याल का ऊंचा मकाम किसने किया, मेरे ख्याल का ऊंचा मकाम किसने किया। मैं अजनबी था फरीदी तुम्हारे गांव में, मैं अजनबी था फरीदी तुम्हारे गांव में, अदब से झुक के मुझे यूं सलाम किसने किया।
ये थे डॉक्टर मंसूर फरीदी साहब, जिनके कलाम से आप महजूज़ हो रहे थे और उन्हें तालियों से नवाज रहे थे। दोस्तों, शायरी इजहार का वसीला है। यही वजह है कि इसमें हर आदमी अपने तरीक़े से बात रखता है। कोई नरमी से काम लेता है तो किसी का लहजा बहुत लाउड है, कोई अपनी बात को सीधे सीधे रखने का आदी है तो कोई तंज़ो मिज़ाह से काम लेता है। आइए आपको एक ऐसे ही शायर से मिलाता हूँ जिसने अपने तंज़ और मिज़ाह से ज़माने की तश्कील की है। खुदा के फ़ज़ल से आशिक मिजाज मैं भी हूँ, खुदा के फ़ज़ल से आशिक मिजाज मैं भी हूँ, ये बात और के मुल्ला दिखाई देता हूँ। आइए फटाफट सुनते हैं चांद फटाफट को। तशरीफ़ लेकर।
नाज़रीन, कवि हाज़िर में आपका इस्तकबाल है। कवि हाज़िर के लिए क़ता समाअत फ़रमाएँ। और यूँ क्या है कि क़हक़हा ज़ार बनाने को कवि हाज़िर है, क़हक़हा ज़ार बनाने को कवि हाज़िर है, धूम टीवी पे मचाने को कवि हाज़िर है। और क्या है कि अब तो ये हाल है, पेमेंट मिले या ना मिले, खाने खाने पे भी आने को कवि हाज़िर है। अब देखिएगा यहाँ से मेरा तारुफ समाअत फरमाएँ। अर्ज़ यूँ क्या है कि ज़हनी बीमार लगते हैं, ज़हनी बीमार से लगते हैं, ये क्या कहते हैं? ज़हनी बीमार से लगते हैं, ये क्या कहते हैं? लोग इस दौर में अच्छों को बुरा कहते हैं। अर्ज़ यूँ किया है कि ख़ारिजुल बहर भी पढ़ता हूँ बड़े फ़ख्र के साथ, ख़ारिजुल बहर भी पढ़ता हूँ बड़े फ़ख्र के साथ, सामाई हंस के मुझे चिकना घड़ा कहते हैं, सामाई हंस के मुझे चिकना घड़ा कहते हैं। और कहिए देखिएगा कि मुनफरिद नाम है चरबे के हुनर में मेरा, मुनफरिद नाम है चरबे के हुनर में मेरा, जाने क्यों लोग फिर भी मुझे गधा कहते हैं, जाने क्यों लोग मुझे फिर भी गधा कहते हैं। और देखिएगा कि सीनियर सिटीजनी का ये हासिल है बेनिफिट, सीनियर सिटीजनी का यह है हासिल बेनिफिट, मुझको माने हुए शायर भी चचा कहते हैं, मुझको माने हुए शायर भी चचा कहते हैं। और देखिएगा अब यहाँ से एक तज़मीन मुलाहिज़ा फरमाइए। अर्ज़ किया है कि बड़ा अच्छा हो अब्बा जी अगर ये काम हो जाए, बड़ा अच्छा हो अब्बा जी अगर ये काम हो जाए, तुम्हारी जो विरासत है वो मेरे नाम हो जाए, तुम्हारी जो विरासत है वो मेरे नाम हो जाए। बहुत बीमार रहते हो तुम्हारा क्या भरोसा है, बहुत बीमार रहते हो तुम्हारा क्या भरोसा है, न जाने किस गली में ज़िंदगी की शाम हो जाए। आदाब दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया। अब देखिएगा यहाँ से कि मेरे वालिद साहब की क्या तमन्ना थी। यहाँ से मैंने अर्ज़ किया है कि पोते की ज़िद में शादी मेरी चार कर गए, पोते की ज़िद में शादी मेरी चार कर गए, फिर भी हुआ ना पोता तो अब्बा गुजर गए, फिर भी हुई ना फिर भी हुआ ना पोता तो अब्बा गुजर गए। अब मेरी ज़िंदगी तो मुसलसल अजाब है, वो दिन मेरी बहार के जाने किधर गए। दोस्तों यहाँ से एक और तज़मीन मुलाहिज़ा फरमाइए। अर्ज़ किया है कि थे जितने ख्वाब आँखों में, थे जितने ख्वाब आँखों में, बसूरत अश्क गम निकले, मुझ, मुझे जिसने बुलाया था उसी के ये सितम निकले, मुझे जिसने बुलाया था उसी के ये सितम निकले, मोहल्ले भर से पिटवा कर मेरे पास आके वो ये बोले, बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन फिर भी कम निकले। अब मेरी इज़्ज़त कितनी है, यहाँ से समाप्त फरमाइएगा कि पता है तुमको कितनी है मेरी इज़्ज़त ज़माने में, पता है तुमको कितनी है मेरी इज़्ज़त ज़माने में, मेरे फ़ोटो लगे हैं आज भी हर एक थाने में, खड़े रहते हैं स्वागत में पुलिस वाले मेरी खातिर, खड़े रहते हैं स्वागत में पुलिस वाले मेरी खातिर, भलाई मैं समझता हूँ उधर से बच के जाने में। अब दोस्तों यहाँ पर मेरे एक दोस्त का रिश्ता है, उसके लिए मैंने एक कता अर्ज़ किया है, समाप्त फरमाइए कि सुनो दोस्तों पहलवान का एक रिश्ता दरकार है, सुनो दोस्तों पहलवान का एक रिश्ता दरकार है, उम्र है उसकी लगभग सत्तर, मेरा पक्का यार है, उम्र साठ की लंबा कद हो जिस्म छरेरा गोरा रंग, उम्र साठ की लंबा कद हो जिस्म छरेरा गोरा रंग, ऐसा रिश्ता मिल जाए तो समझो बेड़ा पार है। साठ साल की अगर मिले ना फिर भी तुम घबराना मत, साठ साल की अगर मिले ना फिर भी तुम घबराना मत, तीस तीस की दो मिल जाएं उसको कब इनकार है, तीस तीस की दो मिल जाएं उसको कब इनकार है। अब देखिएगा कि मैं ज़िला बिजनौर से हूँ, इलाकाई ज़ुबान में क़ता समाअत फ़रमाएँ।
कि मेरे शेर सुनने सुनाने के ना हो, मेरे शेर सुनने सुनाने के ना हो, मुझे दाद देने दिलाने के ना हो। और देखिएगा कि <clears throat> ये शेरों के पत्थर तो सहने पड़ेंगे, ये शेरों के पत्थर तो सहने पड़ेंगे, मुझे जब तलक तुम भगाने के ना हो। ये शेरों के पत्थर तो सहने पड़ेंगे, मुझे जब तलक तुम भगाने के ना हो। तुम्हें आज मैं भी पका दूंगा इतना, तुम्हें आज मैं भी पका दूंगा इतना, कभी मुझको फिर से बुलाने के ना हो, कभी मुझको फिर से बुलाने के ना हो। और अर्ज़ किया है कि मैं हटने का ना हूँ, बुला लो पुलिस को, मैं हटने का ना हूँ, बुला लो पुलिस को कि जब तक के पेमेंट दिलाने के ना हो। अब देखिए, नहाना धोना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। एक क़ता समाअत फरमाइए यहाँ से कि क्या जुमा और क्या सनीचर, क्या दो गाने के लिए, क्या जुमा और क्या सनीचर, क्या दो गाने के लिए, दिल नहीं करता है मेरा अब नहाने के लिए। क्या जुमा और क्या सनीचर, क्या दो गाने के लिए, दिल नहीं करता है मेरा अब नहाने के लिए। ईद पर भी मैं तो खुशबू से चला लेता हूँ काम, ईद पर भी मैं तो खुशबू से चला लेता हूँ काम, क्योंकि आते हैं सभी मिलने मिलाने के लिए। मेरा तरन्नुम बहुत अच्छा है। तरन्नुम में कता समात फरमाइए। यहाँ पर मैंने सूजी लफ्ज़ का तीन बार इस्तेमाल किया है और तीनों बार सूजी के बिल्कुल अलग अलग मानी है। अर्ज़ किया है कि ये लॉकडाउन लगा हुआ था, हलवे का त्यौहार शब बारात आया, उसमें मेरी बेगम ने फरमाइश करी, वहाँ से ये कता हुआ था। समात फरमाइए। मुझे हलवा बनाना था, न चीनी थी न सूजी थी, मुझे हलवा बनाना था, न चीनी थी न सूजी थी, उधर बच्चे भी रूठे थे इधर मैडम भी सूजी थी, उधर बच्चे भी रूठे थे इधर मैडम भी सूजी थी। मैं निकला लॉकडाउन तोड़ के घर से जो सड़कों पे, मैं निकला लॉकडाउन तोड़ के घर से जो सड़कों पे, पुलिस की मार से हफ्तों मेरी तशरीफ़ सूजी थी, पुलिस की मार से हफ्तों मेरी तशरीफ़ सूजी थी। अब देखिएगा कि अखबारों की हेडलाइन बिना पढ़े लोग बाग तरह तरह की बातें करते हैं। यहाँ से क़ता समात फरमाइए। अर्ज़ किया है कि पेपर में छप रही थी अनोखी सी एक ख़बर, पेपर में छप रही थी अनोखी सी एक ख़बर, जन्मा है सात बच्चों को स्वीटी ने गुल के घर। पेपर में छप रही थी अनोखी सी एक खबर, जन्मा है सात बच्चों को स्वीटी ने गुल के घर। पढ़ पढ़ के लोग करते थे बातें बड़ी बड़ी, पढ़ पढ़ के लोग करते थे बातें बड़ी बड़ी, फिर मैंने सूझबूझ से पूरी खबर पढ़ी, जब जाके पूरी बात का मुझको पता चला, स्वीटी तो गुल की पालतू कुतिया का नाम था।
लीजिए दोस्तों, यहाँ से एक आइटम और समाप्त फरमा लीजिए और उसके बाद आप लोगों से इजाज़त। अर्ज़ किया है कि मजबूर होके दिल से गज़ब मैं ये कर गया, मजबूर होके दिल से गज़ब मैं ये कर गया, बेवा जो थी पड़ोस की मैं उस पर मर गया। हसरत भरी निगाह से तकती थी वो मुझे, अंदाज़ उसका ये मेरे दिल में उतर गया। एक दिन किसी बहाने से आई वो मेरे घर, बंठन के मैं भी एक दिन फिर उसके घर गया। इसकी भनक जो बेवा के बेटों को लग गई, इतना पिटा के घुटनों के बल चल के घर गया। सर से उतर के भूत वो जब इश्क का चला, सौ बार हाथ जोड़ के वादा ये कर गया, तेरी गलियों में न रखेंगे कदम, आज के बाद फिर से पिटने को न आएंगे सनम, आज के बाद। आ जाओ।
ये थे जनाबे चांद फटाफट, जो अपने मिजाज से नवाज रहे थे और आप कहकहे लगा रहे थे। दोस्तों, अदब ज़िंदगी का आईना है। यही वजह है कि अदब आपको दुनिया के पेचो ख़म और ज़िंदगी के ज़ेरो बम से मुतारिफ़ कराता है। ज़िंदगी बहुत पेचीदा शय है, इसीलिए फ़ानी बदायूनी ने इसे मुअम्मा कहा है। एक मुअम्मा है समझने का न समझाने का, एक मुअम्मा है समझने का न समझाने का, ज़िंदगी काहे को है ख्वाब है दीवाने का। आइए आपको एक ऐसी शायरा से मिलवाता हूँ जिसने ना कि सिर्फ हिंदुस्तान में बल्कि हिंदुस्तान के बाहर अमेरिका, यूरोप और दीगर ममालिक में हिंदुस्तान का नाम रोशन किया है। मेरी मुराद है ताजवर सुल्ताना साहिबा से। तशरीफ़ लेकर आएँ।
मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप सभी को मेरा आदाब और सलाम। एक गज़ल हाजिर कर रही हूँ, मुलाहिज़ा कीजिएगा। गज़ल का मतला मुलाहिज़ा कीजिए। हर शिकवे गिले दिल से भुलाने के लिए आ, भुलाने के लिए आ, उजड़ी हुई दुनिया को बसाने के लिए आ, बसाने के लिए आ, हर शिकवे गिले दिल से भुलाने के लिए आ, भुलाने के लिए आ, आ। दर्दो अलम में वो मिली लज़्ज़त न पूछिए, दर्दो अलम में वो मिली लज़्ज़त न पूछिए, लज़्ज़त न पूछिए। तू और मेरे दिल को दुखाने के लिए आ, दुखाने के लिए आ। और ये शेर ख़ास तौर से मुलाहिज़ा कीजिएगा। नफ़रत की सियासत ने किया ज़िंदगी तबाह, नफ़रत की सियासत ने किया ज़िंदगी तबाह, ज़िंदगी तबाह। नफ़रत को हर दिलों से मिटाने के लिए आ, मिटाने के लिए आ। नफ़रत को हर दिलों से मिटाने के लिए आ, मिटाने के लिए आ। इस दौर में जीना कोई आसान नहीं है, इस दौर में जीना कोई आसान नहीं है, आसान नहीं है। कुछ हौसला इस दिल का बढ़ाने के लिए आ, बढ़ाने के लिए आ। और ये शेर भी ख़ास तौर से मुलाहिज़ा कीजिएगा। इंसानों के अब खून की कीमत नहीं रही, इंसानों के अब खून की कीमत नहीं रही, कीमत नहीं रही। इंसान की ज़िंदगी को बचाने के लिए आ, बचाने के लिए आ, आ। हर शिकवे गिले दिल से भुलाने के लिए आ, भुलाने के लिए आ।
कब से असीर गम हूँ रिहाई की आस में, कब से असीर गम हूँ रिहाई की आस में, रिहाई की आस में। इस कैद से तू मुझको छुड़ाने के लिए आ, छुड़ाने के लिए आ। और ये शेर भी ख़ास तौर से मुलाहिज़ा कीजिए। ना अपनी हो खबर ना हो, ना अपनी हो खबर ना ज़माने की कुछ खबर, ना अपनी हो खबर ना ज़माने की कुछ खबर, ज़माने की कुछ खबर। दीवाना मुझको ऐसा बनाने के लिए आ, बनाने के लिए आ। दीवाना मुझको ऐसा बनाने के लिए आ, बनाने के लिए आ। और ये शेर भी मुलाहिज़ा कीजिए। मुझको बुरा कहे जो गिरेबां में झांक ले, मुझको बुरा कहे जो गिरेबां में झांक ले, गिरेबां में झांक ले। ऐसों को कुछ सबक तू सिखाने के लिए आ, सिखाने के लिए आ। मक्ता हाजिर कर रही हूँ। तन्हा न कट सकेगा सफ़र ज़िंदगी का ताज, तन्हा न कट सकेगा सफ़र ज़िंदगी का ताज, ज़िंदगी का ताज। ताउम्र मुझे अपना बनाने के लिए आ, बनाने के लिए आ। ताउम्र मुझे अपना बनाने के लिए आ, बनाने के लिए आ। एक गज़ल और मुलाहिज़ा कीजिए, मतलब हाजिर कर रही हूँ। तुम मिले जो आज मुझको ज़िंदगी अच्छी लगी, तुम मिले जो आज मुझको ज़िंदगी अच्छी लगी।
बात ही कुछ ऐसी थी कि हर खुशी अच्छी लगी। तुम मिले जो आज मुझको ज़िंदगी अच्छी लगी। यूं अचानक देख इज़हारे खुशी करने लगे, यूं अचानक देख इज़हारे खुशी करने लगे। अपनी बस्ती वालों की दरिया दिली अच्छी लगी, अपनी बस्ती वालों की दरिया दिली अच्छी लगी। महक उठी वादियाँ गुलजार था सारा चमन, महक उठी वादियाँ गुलजार था सारा चमन। ताज़ा दम चेहरे पे तेरे ताज़गी अच्छी लगी, ताज़ा दम चेहरे पे तेरी ताज़गी अच्छी लगी। और ये शेर भी ख़ास तौर से मुलाहिज़ा कीजिएगा। लाज रख लीजिए मेरे सजदों की ऐ मालिक मेरे, लाज सजदों की मेरे रख लीजिए मालिक मेरे। बंदा परवर बस तेरी ही बंदगी अच्छी लगी। और ये शेर भी मुलाहिज़ा कीजिए। दोस्ती का हक अदा ए दोस्त तुमने कर दिया, दोस्ती का हक।
अदा ए दोस्त तुमने कर दिया, इसलिए ए दोस्त तुम्हारी दोस्ती अच्छी लगी। इसलिए ए दोस्त तुम्हारी दोस्ती अच्छी लगी। दिल ये कहता है कि कर दूं जानो दिल तुम पर निसार, दिल ये कहता है कि कर दूं जानो दिल तुम पर निसार, तुमसे मिलकर जान जाना ज़िंदगी अच्छी लगी। तुमसे मिलकर जान जाना ज़िंदगी अच्छी लगी। आखिरी शेर मुलाहिज़ा कीजिएगा। मेरे बचपन की सहेली ही मेरी हमराज थी, मेरे बचपन की सहेली ही मेरी हमराज थी, मुद्दतों के बाद वो मुझसे मिली अच्छी लगी। मुद्दतों के बाद वो मुझसे मिली अच्छी लगी। मक्ता मुलाहिज़ा कीजिए। ताज ख्वाबों का जो शहज़ादा था जब उससे मिली, ताज ख्वाबों का जो शहज़ादा था जब उससे मिली, उसका शहर अच्छा लगा, उसकी गली अच्छी लगी। उसका शहर अच्छा लगा, उसकी गली अच्छी लगी। आखिरी गज़ल मुलाहिज़ा कीजिए।
शौक तेरा वही बदगुमानी का है, शौक तेरा वही बदगुमानी का है, मेरा जज्बा मगर मेहरबानी का है, मेरा जज्बा मगर मेहरबानी का है, शौक तेरा वही बदगुमानी का है। मेरी किस्मत जगाने को आ जाइए, मेरी किस्मत जगाने को आ जाइए, शौक दिल में बहुत मेज़बानी का है, शौक दिल में बहुत मेज़बानी का है। और ये शेर भी ख़ास तौर से मुलाहिज़ा कीजिए। एक सफ़र और करना है उनके लिए, एक सफ़र और करना है उनके लिए, ये तकाज़ा मेरी ज़िंदगानी का है, ये तकाज़ा मेरी ज़िंदगानी का है। और ये शेर भी ख़ास तौर से मुलाहिज़ा कीजिए कि कोई शम्मे अक़ीदत जलाता नहीं, कोई शम्मे अक़ीदत जलाता नहीं, मकबरा एक शहंशाह की रानी का है, मकबरा एक शहंशाह की रानी का है। अज़मत इश्क कर दी अता आपने, अज़मत इश्क कर दी अता आपने, दिल पे हक आपको हुक्मरानी का है, दिल पे हक आपको हुक्मरानी का है। आखिरी शेर मुलाहिज़ा कीजिए। तुम मोहब्बत का इज़हार करने लगे, तुम मोहब्बत का इज़हार करने लगे, क्या यही एक सिला खुश बयानी का है, क्या यही एक सिला खुश बयानी का है। मक्ता हाजिर कर रही हूँ।
मालो ज़र ताज कुछ भी नहीं है तो क्या, मालो ज़र ताज कुछ भी नहीं है तो क्या, हौसला तो बहुत मेज़बानी का है, हौसला तो बहुत मेज़बानी का है, शौक़ तेरा वही बदगुमानी का है, मेरा जज़्बा बहुत, मेरा जज़्बा मगर मेहरबानी का है। शुक्रिया।
ये थी ताजवर सुल्ताना साहिबा जो अपने खूबसूरत कलाम से नवाज रही थीं और आप महज़ूज़ हो रहे थे। दोस्तों, शायरी में जितनी मुवाफ़क़त है यानी अडेप्टेशन है, वो शायद ही किसी और फ़न में होगी। जैसे जैसे ज़माना तब्दील हुआ, शायरी ने भी करवटें बदली और शायरी में नए नए मज़ामीन आते चले गए। शायरी महबूब की जुल्फ़ों से पाँव की बेड़ियों में तब्दील हो गई। यही वजह है कि फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ ने अपनी एक नज़्म में कहा, और भी दुख हैं ज़माने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वसल की राहत के सिवा, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरी महबूब न मांग। आइए दोस्तों, आपको एक ऐसे ही शायर से मिलवाता हूँ, उसको सुनवाता हूँ जिसके यहाँ मज़ामीन की बहतात है, मुख्तलिफ़ मज़ामीन हैं। मुझे उम्मीद है आप बहुत महज़ूज़ होंगे। मेरी मुराद है डॉक्टर संजय मिश्रा शौक साहब से, जो लखनऊ से तशरीफ़ लाए हैं। सर तशरीफ़।
आदाब सामीन हज़रात, एक मतलब चंद शेर समाअत फरमा लें कि ख़मीर ख़ाक की सूरत को अब समार भी दे, ख़मीर ख़ाक की सूरत को अब समार भी दे, मैं बन चुका हूँ मुझे चाक से उतार भी दे। ख़मीर ख़ाक की सूरत को अब समार भी दे, मैं बन चुका हूँ मुझे चाक से उतार भी दे। तू चाहता है कहूँ मीर की तरह कुछ शेर, तू चाहता है कहूँ मीर की तरह कुछ शेर, तो मेरी फ़िक्र को उजड़ा हुआ दयार भी दे। तू चाहता है कहूँ मीर की तरह कुछ शेर, तो मेरी फ़िक्र को उजड़ा हुआ दयार भी दे। और अब तो दिल पर कोई ज़ख्म ही नहीं लगता, और अब तो दिल पर कोई ज़ख्म ही नहीं लगता, अब इन खुलूस के नैज़ों को तेज़ धार भी दे। और अब तो दिल पर कोई ज़ख्म ही नहीं लगता, अब इन खुलूस के नैज़ों को तेज़ धार भी दे। तू दोस्ती में खसारा नहीं उठाएगा, तू दोस्ती में खसारा नहीं उठाएगा तो ऐसा कर कि तास्सुब का डंक मार भी दे। तू दोस्ती में खसारा नहीं उठाएगा तो ऐसा कर कि तास्सुब का डंक मार भी दे। खुशी का जहर पिए मुद्दतें हुई जाना, खुशी का जहर पिए मुद्दतें हुई जाना, सो अब के करिए जामे इसे उतार भी दे। खुशी का जहर पिए मुद्दतें हुई जाना, सो अब के करिए जामे इसे उतार भी दे। खमीर खाक की सूरत को अब संवार भी दे, मैं बन चुका हूँ मुझे चाक से उतार। एक मतलब चंद शेर और देखें कि ज़ख्मी हुआ बदन तो हवा दी गई मुझे, ज़ख्मी हुआ बदन तो हवा दी गई मुझे, साकित हुआ तो आग लगा दी गई मुझे। ज़ख्मी हुआ बदन तो हवा दी गई मुझे, साकित हुआ तो आग लगा दी गई मुझे। शेर पेश कर रहा हूँ कि दरवाज़ा लाशऊर का मुझ पर खुला ही था, दरवाज़ा लाशऊर का मुझ पर खुला ही था कि दोपहर की धूप दिखा दी गई मुझे। दरवाज़ा लाशऊर का मुझ पर खुला ही था कि दोपहर की धूप दिखा दी गई मुझे। शेर पेश कर रहा हूँ कि लफ्ज़ों की सुइयों से किए चाके मन रफ़ू, लफ्ज़ों की सुइयों से किए चाके मन रफ़ू, ऐसी रफ़ूगरी भी सिखा दी गई मुझे। लफ्ज़ों की सुइयों से किए चाके मन रफ़ू, ऐसी रफ़ूगरी भी सिखा दी गई मुझे, ऐसी रफ़ूगरी भी सिखा दी गई मुझे। छू भी सकी न मुझको हवाए बरहनगी, छू भी सकी न मुझको हवाए बरहनगी, शर्मो हया की ऐसी रिदा दी गई मुझे। छू भी सकी न मुझको हवाए बरहनगी, शर्मो हया की ऐसी रिदा दी गई मुझे, शर्मो हया की ऐसी रिदा दी गई मुझे। वो बारे गमे हयात उठाए न उठ सका, बारे गमे हयात उठाए न उठ सका, सब बाज आ गए तो सदा दी गई मुझे, सब बाज आ गए तो सदा दी गई मुझे। ज़ख्मी हुआ बदन तो हवा दी गई मुझे, साकित हुआ तो आग लगा दी गई मुझे। ये गज़ल के चंद अशार और पेश कर रहा हूँ। मुलाहिज़ा कीजिए कि मैंने जब उससे कहा तुम मेरा चेहरा देखो, मैंने जब उससे कहा तुम मेरा चेहरा देखो, चांद ने फेंक दिया शब का दुपट्टा देखो। मैंने जब उससे कहा तुम मेरा चेहरा देखो, चांद ने फेंक दिया शब का दुपट्टा देखो। वो किस कदर चीखता रहता है वो तन्हाई में, किस कदर चीखता रहता है वो तन्हाई में, रात के वक्त समंदर को अकेला देखो। किस कदर चीखता रहता है वो तन्हाई में, रात के वक्त समंदर को अकेला देखो। मुझसे पत्थर में मोहब्बत के शगुफे खिल जाएं, मुझसे पत्थर में मोहब्बत के शगुफे खिल जाएं, देखना है तो मुझे गौर से इतना देखो। मुझसे पत्थर में मोहब्बत के शगुफे खिल जाएं, देखना है तो मुझे गौर से इतना देखो।
वो शेर पेश कर रहा हूँ कि उसकी तस्वीर ने चुपके से ये सरगोशी की, उसकी तस्वीर ने चुपके से ये सरगोशी की, हाथ से छूट गया है कोई लम्हा देखो। उसकी तस्वीर ने चुपके से ये सरगोशी की, हाथ से छूट गया है कोई लम्हा देखो। हमने आँखों को ही कालीन बना रखा है, हमने आँखों को ही कालीन बना रखा है, उसने एक बार कहा था मेरा रास्ता देखो। हमने आँखों को ही कालीन बना रखा है, उसने एक बार कहा था मेरा रास्ता देखो। रात जब भीग चले याद के ज़िंदानों में, रात जब भीग चले याद के ज़िंदानों में, आओ तुम भी मेरे ज़ख्मों को उधड़ता देखो। रात जब भीग चले याद के ज़िंदानों में, रात जब भीग चले याद के ज़िंदानों में, आओ तुम भी मेरे ज़ख्मों को उधड़ता देखो। खुश्क आँखों में न पानी के फसाने ढूंढो, खुश्क आँखों में न पानी के फसाने ढूंढो, रेत पर उल्टा पड़ा ख्वाबों का बजरा देखो, रेत पर उल्टा का पड़ा ख्वाबों का बजरा देखो। मैंने जब उससे कहा तुम मेरा चेहरा देखो, चांद ने फेंक दिया शब का दुपट्टा देखो। ये गज़ल के चंद अशार और समाअत फरमा लें कि पुकारती है मुझे, पुकारती है तेरे शहर की फ़सील मुझे, पुकारती है तेरे शहर की फ़सील मुझे, जो हो सके तो नई आयतों से कील मुझे। पुकारती है तेरे शहर की फ़सील मुझे, जो हो सके तो नई आयतों से कील मुझे। ज़मीन गैर ज़मीन गैर उठाऊं न मैं ख़याल गैर, ज़मीन गैर उठाऊं न मैं ख़याल गैर, मेरे खुदा ने बनाया है ख़ुद कफ़ील मुझे। ज़मीन गैर उठाऊं न मैं ख़याल गैर, मेरे खुदा ने बनाया है ख़ुद कफ़ील मुझे। लगा रहा हूँ मैं हिजरा में ख्वाहिशों के दरख्त, लगा रहा हूँ मैं हिजरा में ख्वाहिशों के दरख्त, समझ रही है ये दुनिया बहुत अलील मुझे। लगा रहा हूँ मैं हिजरा में ख्वाहिशों के दरख्त, समझ रही है ये दुनिया बहुत अलील मुझे। मैं अपने अहद के सच का सबूत कैसे दूँ, मैं अपने अहद के सच का सबूत कैसे दूँ, अभी मिला ही नहीं है कोई वकील मुझे। मैं अपने अहद के सच का सबूत कैसे दूँ, अभी मिला ही नहीं है कोई वकील मुझे, अभी मिला ही नहीं है कोई वकील मुझे। वो फटे लिबास में फुटपाथ पर हुआ तस्वीर, फटे लिबास में फुटपाथ पर हुआ तस्वीर, तमाम शहर उड़ाता रहा शनील मुझे। फटे लिबास में फुटपाथ पर हुआ तस्वीर, तमाम शहर उड़ाता रहा शनील मुझे। गदाए शहर के कासे में ताज डाल दिया, गदाए शहर के कासे में ताज डाल दिया, वो आंखें फट गईं समझी थी जो बखील मुझे। गदाए शहर के कासे में ताज डाल दिया, वो आंखें फट गईं समझी थी जो बखील मुझे। मेरी नवा के मुखालिफ हुए थे फिर यकजा, मेरी नवा के मुखालिफ हुए थे फिर यकजा, बना दिया गया ज़ख्मों की एक झील मुझे। मेरी नवा के मुखालिफ हुए थे फिर यकजा, बना दिया गया ज़ख्मों की एक झील मुझे। छलक पड़ूंगा मैं ख़ुद हासिदों की आँखों से, छलक पड़ूंगा मैं ख़ुद हासिदों की आँखों से, कभी मिले तो कोई मोतबर सबील मुझे। छलक पड़ूंगा मैं ख़ुद हासिदों की आँखों से, कभी मिले तो कोई मोतबर सबील मुझे। गुरूर होती अना फिर तुलू हो जाए, गुरूर होती अना फिर तुलू हो जाए, तू अपने तंज़ के नश्तर से ऐसे छील मुझे। गुरूर होती अना फिर तुलू हो जाए, तू अपने तंज़ के नश्तर से ऐसे छील मुझे। ज़रूर शौक़ क़यामत है अनकरीब कहीं, ज़रूर शौक़ क़यामत है अनकरीब कहीं, वो सख्त जान भी देने लगा है ढील मुझे, वो सख्त जान भी देने लगा है ढील मुझे। और हज़रात चंद रुबाइयात पेश कर रहा हूँ, मुलाहिज़ा कीजिएगा हज़रात कि कलियों ने तकल्लुम के लिए लब खोले, जैसे कि फ़ज़ा में कोई अमृत घोले। कलियों ने तकल्लुम के लिए लब खोले, जैसे कि फ़ज़ा में कोई अमृत घोले। लैलाए गज़ल जब हुई आमादा रक्स, अल्फाज की पाजेब ने घुंघरू खोले। लैलाए गज़ल जब हुई आमादा रक्स, अल्फाज की पाजेब ने घुंघरू खोले। होती है मेरी फ़िक्र में सुनगुन पैदा, अल्फाज़ो मानी से नई धुन पैदा। होती है मेरी फ़िक्र में सुनगुन पैदा, अल्फाज़ो मानी से नई धुन पैदा। तनकीद से खुश हूँ कि इसी के दम से तख़ील में होता है तवाज़ुन पैदा। तनकीद से खुश हूँ कि इसी के दम से तख्लीक में होता है तवाज़ुन पैदा। अर्ज़ करता हूँ कि दिल दर्द की, दिल दर्द के संगीत का शैदा हो जाए, दिल दर्द के संगीत का शैदा हो जाए, जो ज़ख्म छिपाऊं वो हुवैदा हो जाए। दिल दर्द के संगीत का शैदा हो जाए, जो ज़ख्म छिपाऊं वो हुवैदा हो जाए। इतना न बहा हिज्र के गम में आंसू, आँखों में कोई दश्त न पैदा हो जाए। इतना न बहा हिज्र के गम में आंसू, आँखों में कोई दश्त न पैदा हो जाए। और अर्ज़ करता हूँ कि आँखों में कोई दश्त न पैदा हो जाए। मंजिल जो न हो पाई नुमू थूक दिया, मंजिल जो न हो पाई नुमू थूक दिया, जब अज़्म ने तोड़ा था वुज़ू थूक दिया। मंजिल जो ना हो पाई नुमू थूक दिया, जब अज़्म ने तोड़ा था वुज़ू थूक दिया। एहसास के पैरों से जो छाले फूटे, इजहार के होठों ने लहू थूक दिया।
इजहार के होठों ने लहू थूक दिया, मश्के सितमे जौरो जफ़ा करता है, मश्के सितमे जौरो जफ़ा करता है, पर्दे में तकद्दुस के रिया करता है, मश्के सितमे जौरो जफ़ा करता है, पर्दे में तकद्दुस के रिया करता है। इस दौर का मेयार अदब तो देखो, इस दौर का मेयार अदब तो देखो, जाहिल सनद इल्म अता करता है। इस दौर का मेयार अदब तो देखो, जाहिल सनद इल्म अता करता है। बिगड़े हो मगर हम भी बना लेंगे तुम्हें, बिगड़े हो मगर हम भी बना लेंगे तुम्हें, गिरने से ज़रा कब्ल संभालेंगे तुम्हें। बिगड़े हो मगर हम भी बना लेंगे तुम्हें, गिरने से ज़रा कब्ल संभालेंगे तुम्हें। इदराक के ज़ीनों पर चढ़ा कर एक रोज़ मैदान जहालत से निकालेंगे तुम्हें। इदराक के ज़ीनों पर चढ़ा कर एक रोज़ मैदान जहालत से निकालेंगे तुम्हें। मिट्टी का बदन तोड़ के बाहर हो जा, आ जाऊँ, मिट्टी का बदन गोड़ के बाहर आ जाऊँ, उफ्ताद से सर फोड़ के बाहर आ जाऊँ, मिट्टी का बदन गोड़ के बाहर आ जाऊँ, उफ्ताद से सर फोड़ के बाहर आ जाऊँ, तू मुझको पुकारे तो खुदा की सौगंध दरवाज़े दिल तोड़ के बाहर आ जाऊँ। तू मुझको पुकारे तो खुदा की सौगंध दरवाज़े दिल तोड़ के बाहर आ जाऊँ। लहजे में तकद्दुस हो रवादारी हो, लहजे में तकद्दुस हो रवादारी हो, एजाज़ की ख्वाहिश न अदाकारी हो। लहजे में तकद्दुस हो रवादारी हो, एजाज़ की ख्वाहिश न अदाकारी हो। दुनिया तुझे तस्लीम करेगी लेकिन लाजिम है कि हर शेर में फ़नकारी हो। दुनिया तुझे तस्लीम करेगी लेकिन लाजिम है कि हर शेर में फ़नकारी हो। अर्ज़ करता हूँ कि दानाए सुखन देख के रोया होगा, दानाए सुखन देख के रोया होगा, हर इल्म को इदराक को खोया होगा। दानाए सुखन देख के रोया होगा, हर इल्म को इदराक को खोया होगा। खाते हैं उजालों को उजाले अक्सर, कतरे ने समंदर को डुबोया होगा। खाते हैं उजालों को उजाले अक्सर, कतरे ने समंदर को डुबोया होगा। तखील की खेती में कोई चूक न छोड़, तखील की खेती में कोई चूक न छोड़, मफहूम नया हो तो कई दिन तक गोड़। तखील की खेती में कोई चूक न छोड़, मफहूम नया हो तो कई दिन तक गोड़। दुनिया तेरी तकलीद करेगी लेकिन, दुनिया तेरी तकलीद करेगी लेकिन, तू फ़िक्र की दरिया के हर एक बूंद निचोड़, तू फ़िक्र की दरिया की हर एक बूंद निचोड़। आखिरी रुबाई कि तन्हाई की मारी हैं बेचारी रातें, तन्हाई की मारी हैं बेचारी रातें, यादों के गुलाबों ने निखारी रातें। तन्हाई की मारी हैं बेचारी रातें, यादों के गुलाबों ने निखारी रातें। महबूब से बिछड़ी हैं सो आहें भरकर, बिस्तर पर सिसकती हैं कुंवारी रातें। तन्हाई की मारी हैं बेचारी रातें, यादों के गुलाबों ने निखारी रातें, महबूब से बिछड़ी हैं तो आहें भरकर बिस्तर पर सिसकती हैं कुंवारी रातें। बहुत बहुत शुक्रिया।
दोस्तों, ये थे डॉक्टर संजय मिश्रा शौक साहब, जो बिलाशुबा अपने मेयारी कलाम से नवाज रहे थे और आप महजूज़ हो रहे थे। मुझे उम्मीद है आज का ये एपिसोड आपको बेहद पसंद आया होगा। फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, नए जज्बे, नए शौरा के साथ। तब तक के लिए अपने मेज़बान सलमान सईद को इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।